हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल सुनैना की रसोई में। और आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। तो I hope आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ दोस्तों मटर पनीर की सब्ज़ी, पूड़ी और बढ़िया सी मलाईदार खीर। तो हम शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे चूल्हे में देखिए आग जला दिया है मैंने और इसके ऊपर मैंने कढ़ाई रख दिया है। अब इसमें मैंने कढ़ाई में देखिए दो चम्मच मैंने सरसों का तेल डाल दिया है और ये मटर है जिसको मैंने धो के अच्छी तरह से पहले ही रख लिया था। तो सारा मटर हम देखिए कढ़ाई में डाल देंगे और इसको चला के हम बढ़िया से इसको भूनेंगे। तो मटर पनीर बनाने से पहले हम मटर को यहाँ पे बढ़िया से तेल में फ्राई कर लेंगे। इससे क्या होगा, मटर जो है जल्दी गल भी जाएगा और इसका टेस्ट भी अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे देखिए ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे दो लाल टमाटर कट कर लिए, दो प्याज कट कर लिए मैंने बड़े बड़े, साथ में लहसुन और मिर्च मैंने कट कर लिए हैं। तो जब तक हमारा मटर फ्राई हो रहा है, हम यहाँ पे खलबत्ते में लहसुन और मिर्च को बढ़िया से कूट के इसका दरारा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लहसुन और मिर्च को मैंने बढ़िया दरारा कूट के ले लिया है। साथ में अभी यहाँ पे मटर हमारा बढ़िया से देखिए तेज आंच पे भुन चुका है। ये देखिए इस तरह से बढ़िया भुन के तैयार हो गया है हमारा मटर। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं। कढ़ाई में से दूसरे बर्तन में हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो सारा मटर देखिए मैंने निकाल लिया है। अब फिर से हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। अब इसमें मैं आधा चम्मच तेल डाल दूँगी। अब यहाँ पे हमें पनीर को फ्राई करना है तो नमक डाल के पनीर फ्राई करने से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और बाद में भी इसमें नमक का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसलिए देखिए अभी यहाँ पे नमक डालने के बाद हम बहुत ही आराम से पनीर को फ्राई करेंगे, क्योंकि ये जो पनीर है थोड़ा सा थोड़ा सा ये न, बहुत काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, नरम है, थोड़ा टाइट नहीं है, इसकी वजह से मैंने बहुत ही सावधानी से इस पनीर को मैंने फ्राई किया है। तो ये देखिए सारा पनीर फ्राई करने के बाद ज़्यादा नहीं, हल्का सा जैसे जो है पनीर सुनहरा हो जाए उसके बाद ही हमें तेल में से पनीर को वापस निकाल लेना है। अब यहाँ पे देखिए सेम तेल में एक तेज़पत्ता डाल देना है, उसके बाद आधा चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे और इन दोनों के बाद अब बारी आती है यहाँ पे दालचीनी और एक काली बड़ी इलायची की। तो देखिए डाल दिया है तड़के में। अब इसके बाद हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे जो हमने दरारा कूट के पेस्ट रखा था लहसुन और मिर्च का, इसको हम डाल देंगे। और इसके बाद इन सभी चीज़ों को हमें बढ़िया से भूनना है। तो चला लेंगे बढ़िया से। अब यहाँ पे ये देखिए कटा हुआ जो प्याज है इसको हम डाल देंगे। अब प्याज को हम खूब बढ़िया से यहाँ पे लाल इसको भूज के तैयार करेंगे।
तो चूल्हे की आँच हमारी तेज़ है। अब यहाँ पे हम नमक डाल देंगे प्याज में, जिससे कि क्या होगा, नमक बहुत ही जल्दी गल के तैयार हो जाएगा। तो यहीं पे देखिए, टेस्ट के अनुसार, सब्ज़ी के टेस्ट के अनुसार मैं यहीं पे एक ही बार नमक डाल रही हूँ। इसके बाद ना प्याज को ढक के और बढ़िया से इसको पकाना, जिससे कि प्याज जल्दी गल के तैयार हो जाएगा। तो देखिए अभी ढक्कन हम हटा लेते हैं। प्याज हमारा देखिए बहुत ही अच्छी तरह से लाल भून के तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे हम ये देखिए जो कटा हुआ लाल टमाटर है, पूरा टमाटर हम यहाँ पे डाल देंगे और इसके बाद इसको भी हमें बढ़िया से टमाटर को भी भूनना है। तो चला के बढ़िया से इसको ढक के भून लेंगे। तो जैसे दो तीन मिनट हो जाए प्लेट हमें हटा लेना है। तो ये देखिए टमाटर हमारे बहुत ही अच्छी तरह से भून के तैयार हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो जैसे यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है धनिया पाउडर, तो डेढ़ चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर इसमें डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल दूँगी डेढ़ चम्मच के लगभग में मीट मसाला। साथ में अब यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। तो तीखा आप जितना खाते होंगे कम ज़्यादा उस हिसाब से आप इसका तीखापन कर लें। इसके बाद यहाँ पे हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। और इसके बाद अब बारी आती है इसमें हींग की। तो चुटकी भर हम इसमें हींग डाल देंगे। ये देखिए हींग डाल दिया है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि देखिए मसाले को हमें भूनना है, तो इसके लिए हम थोड़ा सा आधा कप तक पानी डाल देंगे मसाले में, जिससे कि मसाले बढ़िया से पानी के साथ पक के तैयार हो जाएँगे। तो देखिए मसालों में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मसाले हमारे इसी तरह से अभी दो से डेढ़ मिनट तक पकेंगे। तो इसको ढक के हम बढ़िया से पकाएँगे। तो दोस्तों अभी हमारे दो मिनट पूरे हो गए हैं, प्लेट हम हटा देते हैं कढ़ाई का। और ये देखिए मसाले हमारे भुन के बढ़िया से तैयार हो चुके हैं। मसाले में जो मसाले हैं इसमें से देखिए तेल जो है एक साइड हो गया है, मसाले एक साइड हो गए हैं। जब इस तरह से आपका मसाला हो जाए तो समझ लीजिए कि आपके मसाले बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पे हम डाल देंगे मटर और पनीर, दोनों को डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखा था। और बहुत ही आराम से ये देखिए बहुत ही आराम से इस तरह से हमें मिक्स करना है इसको, क्योंकि देखिए जो पनीर है वो थोड़ा सॉफ्ट था, मार्केट से हमने जो लाया था थोड़ा सॉफ्ट था, तो इसकी वजह से थोड़ा सा हम इसको आराम से चलाएँगे ताकि पनीर हमारे बिल्कुल भी टूटे नहीं। इसके बाद हम यहाँ पे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, आधा गिलास के लगभग हम इसमें पानी डाल दें और इसके बाद इसको हमें इस तरह से चला लेना है। मटर पनीर का जो सब्जी है उसको बनाते टाइम एक बात का खास ध्यान रखना है कि पानी की जो मात्रा है थोड़ा कम रखें, इससे क्या होता है ग्रेवी उसकी मोटी बनती है और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब इसको हम ढक के ज़्यादा नहीं तीन से चार मिनट तक इसको पका लेंगे। जब तक हमारी सब्जी पक रही है तब तक यहाँ पे देखिए मैंने आटा ले लिया है, तो पूड़ी बनाने के लिए हम आटा को यहाँ पे गूँथ लेंगे।
तो देखिए थोड़ा सा हम आटा निकाल देंगे पूड़ी पे लगाने के लिए। बाकी जो आटा है उसको हम पानी डाल के और बढ़िया गूँथ लेंगे। तो दोस्तों थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और आटे को हमें बढ़िया टाइट गूँथना है। तो पूड़ी के लिए हम जब भी आटा गूँथते हैं तो थोड़ा टाइट ही रखते हैं। जैसे नॉर्मली हम रोटी बनाने के लिए गूँथते हैं, उससे थोड़ा सा हमें यहाँ पे पूड़ी के लिए आटा टाइट रखना है, जिससे कि बहुत ही जल्दी पूड़ी भी बन के तैयार होती है और करारी अच्छी भी लगती है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम बढ़िया से टाइट आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों हमारा आटा गूँथ के देखिए तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे हमने हाथ जोड़ लिया है। अब इसके बाद अब यहाँ पे देखिए सब्जी हमारी बन के तैयार है। ये देखिए बढ़िया सब्जी हमारी खुशबूदार सब्जी, बहुत ही टेस्टी सब्जी बन के तैयार हो गया है। तो चूल्हे पे बना हुआ खाना तो वैसे भी बहुत टेस्टी लगता है और इस तरह से बनाया जाए तो क्या बात है, तब तो और ही ज़्यादा टेस्ट इसका बढ़ जाता है। अब यहाँ पे देखिए मैंने हरा कटा धनिया ले लिया है, सब्जी में हम डाल देंगे। सब्जी में से देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही ज़्यादा। तो ये देखिए सब्जी हमारी बनके रेडी है। अभी सब्जी हमने दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। उसके बाद कढ़ाई में देखिए मैंने तेल डाल दिया है। हमारा तेल जो है कढ़ाई का गर्म हो रहा है। यहाँ पे देखिए छोटा सा हम पूड़ी तैयार कर लेंगे हथेलियों से। और चेक करने के लिए हम यहाँ पे देखिए छोटा सा पूड़ी डाल देंगे तेल में, जिससे कि हमें पता चल जाएगा कि तेल हमारा कितना गर्म हुआ है। अब यहाँ पे देखिए थोड़े पूड़ी मैंने बेल के तैयार कर लिए हैं। अब इस तरह से छोटी छोटी लोइयाँ हमें कट करके पूड़ी को बेल लेना है चौके के ऊपर। तो दोस्तों, ये जो रेसिपी है आज की बहुत ही ख़ास है, क्योंकि हमारे उत्तर प्रदेश में इस रेसिपी की बहुत ही मतलब नाम है और बहुत पसंद से लोग खाते हैं, क्योंकि ये जो रेसिपी है हर घर में बनाई जाती है ख़ास मौके पे। जैसे मान लीजिए शादी ब्याह है, बर्थडे पार्टी है, या अचानक से कोई मेहमान आ गया तो उनके लिए इस तरह की पकवान बना के और उनको खिलाया जाता है। और ये खाना जो है, यानी कि पकवान जो है, लोग बहुत ही पसंद से खाते हैं और बहुत ही ज़्यादा इसका हमारे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा नाम है। तो इसलिए आज आप लोग के साथ मैं ये शेयर कर रही हूँ। होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगेगी। तो मेरी वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर करिएगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, मेरा हौसला इससे बढ़ेगा और मैं इसी तरह से बढ़िया बढ़िया पकवान आप लोगों के साथ शेयर करते रहूँगी। तो देखिए यहाँ पे तेल जो है हमारा गर्म हो चुका है, इसमें मैंने दो पूड़ी डाल दिए हैं और इस तरह से थोड़ा सा पूड़ियों पे प्रेस देते हुए इनको बढ़िया से फुला लेना है हमें। और जैसे ही फूल जाएँगे एक तरफ पूड़ियाँ, इनको हम पलट के दूसरे तरफ भी बढ़िया से तेज़ आँच पे सेक के तैयार करेंगे। तो देखिए पूड़ियाँ दोनों मैंने पलट के तैयार ले लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए दोनों पूड़ी हमारी बढ़िया सी सिक के तैयार हो चुकी हैं। इसके बाद फिर से तेल में हम दो पूड़ी और डाल देंगे और इनको भी हम बढ़िया से पलट के अच्छी तरह से फुला के सेकेंगे। तो ये देखिए हल्का सा आपको प्रेस देना है, जिससे कि क्या होता है पूड़ी है ना बहुत बढ़िया से अच्छी तरह से फूल के तैयार होती है।
तो देखिए दोस्तों, हमने ढेर सारी पूड़ियाँ यहाँ पे बना के तैयार कर लिया है। अब इसको हम प्लेट से ढक के बढ़िया से इसको रख देंगे और इसके ऊपर अब यहाँ पे जाएगा देखिए पतीला। तो ये मैंने देखिए मिट्टी लगा हुआ मैंने पतीला रख दिया, जिसमें हमारा बनेगा मलाईदार खीर। तो यहाँ मैंने ले लिया है आधा लीटर भैंस का दूध। गाँव में हमारे मिलता है भैंस का दूध, तो मैंने आधा लीटर ले लिया है और इसमें एक गिलास पानी डाल देना है। तो आधा लीटर में मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब यहाँ पे देखिए मैंने सूखा मेवा ले लिया है, जैसे कि यहाँ पे देखिए काजू है, बादाम है, किशमिश है, छुहारे है, साथ में इसमें एक दो और ड्राई फ्रूट्स हैं। ढेर सारे हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे तभी खीर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मलाईदार बनेगी। तो ड्राई फ्रूट्स आप जितना हो उतना इसमें डाल दें तो बहुत ही ज़्यादा खीर टेस्टी बनती है। आप देखिए ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद इसको हम चला लेंगे और तेज़ आंच रखा है मैंने चूल्हे का, जिससे कि जल्दी से दूध में उबाल आ जाए। अब यहाँ पे मैंने चार इलायची ले लिए हैं छोटे वाले, इनको खलबत्ते में देखिए बढ़िया से कूट लेना है, उसके बाद दूध में इनको डाल देना है। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने देखिए चावल ले लिया था आधा कटोरी और इसको मैंने पानी से दो तीन पानी बढ़िया धो लिया है और जैसे ही दूध में बढ़िया उबाल आ जाए उसके बाद ही आपको चावल दूध में डालना है। तो सारा चावल हम देखिए धुला हुआ चावल है, इसको दूध में डाल देंगे और इसके बाद दूध में चावल को डालने के बाद हमें इसको बढ़िया से चलाना है। तो दोस्तों तुरंत देखिए चावल दूध में डालने के बाद तुरंत हमें इसे बढ़िया से इस तरह से कम से कम आधा मिनट तक चलाते रहना है, जिससे कि चावल के गोले बिल्कुल भी ना बने। और इसको देखिए बढ़िया से खीर को ढक के हम कम से कम ज़्यादा नहीं दस मिनट तक बीच बीच में प्लेट हटा के चलाते हुए इसको पका लेंगे। और ये देखिए खीर हमारी बन के अभी रेडी है। हम देखिए चेक कर लेते हैं चावल। देखिए चावल भी हमारे पक के बढ़िया से दूध में तैयार हो चुके हैं। तो खीर अब हमारी रेडी होके हो गई है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हम टेस्ट के हिसाब से, यानी मीठे के हिसाब से इसमें डाल देंगे चीनी। तो चीनी की मात्रा देखिए खीर में ज़्यादा होती है, तभी जाके खीर का जो टेस्ट है एक नंबर आता है। तो इसकी मात्रा थोड़ी सी आप बढ़ा दें, अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो बढ़ा दें, अगर आप कम मीठा पसंद करते हैं तो इस हिसाब से आप डाल दें चीनी। तो देखिए मैंने डाल दिया है, खीर भी हमारी अब बन के रेडी हो चुकी है। तो ये लीजिए हमारे उत्तर भारत की लाजवाब टेस्टी खास मौके वाली रेसिपी हमारी पकवान बन के तैयार है। और ये देखिए बढ़िया सी रेसिपी, सुगंधित रेसिपी हमारी बन के पकवान तैयार है। और यहाँ पे मैंने थाली में भी निकाल दिया है। आप लोग को मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद हो तो लाइक शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए। Thank you, bye bye.